हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उसी के साथ साथ आज के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोज है सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए, अगर आप चाहो तो उनको भी कवर कर सकते हो। तो चले दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। जैसे मैंने आज के दिन बहुत सारे वीडियोस की शुरुआत में ही बोला है कि आज के दिन मल्टीपल खबरें सामने यहाँ पे आ रही है। विंटर सेशन भी हम लोग को स्टार्ट होते हुए देखने को मिला है, तो बहुत सारी खबरें सामने आ रही है। तो चलिए एक एक खबर को कवर कर लेते हैं। इस वीडियो में अगर मैं बात करूं तो चार बहुत बड़ी खबरों से रिलेटेड हम लोग बात करने वाले हैं। तो चलिए पहली खबर कौन सी है उससे रिलेटेड बात करते हैं, तो वो है दोस्तों adani से रिलेटेड। मतलब देखा गया तो adani की न्यूज़ नहीं है, बट आपको पता होगा कि adani ग्रुप बीच में क्या कर रहा था कि अपना जो सीमेंट का बिजनेस है उसको वो विस्तार करने की कोशिश कर रहा था। शुरुआत उन्होंने की थी दो बड़े सीमेंट कंपनीज को खरीदने से रिलेटेड। एसीसी उन्होंने खरीदा था, अंबुजा सीमेंट भी खरीदा था होलसिम ग्रुप से। एंड उसके बाद हम लोग को एक और खबर फिलहाल आते हुए सामने देखने को मिली थी कि adani यहाँ पे जयप्रकाश एसोसिएट या फिर आप चाहो तो इसको जेपी एसोसिएट भी बोल सकते हैं, इस कंपनी का जो सीमेंट का कारोबार है वो भी खरीदने की कोशिश कर रहा है। एंड जेपी पावर की अगर हम लोग बात करें, ये भी उनका जो सीमेंट का बिजनेस है उसको खरीदने की कोशिश यहाँ पे कर रहा है। सो, कोशिश तो चल रही थी, बट यहाँ पे आप देख सकते हैं आज के दिन खबर सामने आ चुके हैं एंड इसके चलते आप देख सकते हो स्टॉक अपर सर्किट लगाते हुए देखने को मिल रहा है। सो जेपी एसोसिएट नियर बाय दस परसेंट भागते हुए देखने को मिला है, सर्किट लग चुका है। एंड जेपी पावर में भी आप देख सकते हैं साढ़े दस परसेंट से भी ज़्यादा की तेज़ी देखने को मिली है। पर कहानी में ट्विस्ट क्या है, तो adani को ये मतलब खरीदना था बट adani यहाँ पे नहीं खरीद पाए। एंड इसके बदले किसने यहाँ पे बाजी मारी है, तो वो है दोस्तों डालमिया भारत। यस, डालमिया भारत की अगर हम लोग बात करें तो इस ये जो सीमेंट वाली कंपनी है इन्होंने यहाँ पे क्या किया है, ये जो जेपी पावर है एसोसिएट है उनका सीमेंट का कारोबार उन्होंने खरीदा है। एंड ये खबर हम लोग को ऑफिशियली आते हुए देखने को मिल चुकी है। ड्यूरिंग द मार्केट ही खबर पहले आई थी कि ऑफिशियली नहीं है करके, बट बाद में ये, अ, मतलब फ्लैश हो गई खबर कि ऑफिशियली भी हो चुकी है। तो आप देख सकते हो हेडलाइन यहाँ पे पढ़ सकते हो, Dalmia Bharat to acquire JP group का सीमेंट असेट, मतलब आप बोल सकते हैं सीमेंट बिजनेस फॉर 5600 करोड़ के आसपास। सो adani कोशिश यहाँ पे कर रहे थे बट फिलहाल adani के ओर से यहाँ पे नहीं देखने को मिल रहा है कोई डील, बट डालमिया भारत इन्होंने ये बाजी यहाँ पे मार ली है। एंड आप देख सकते हो दोस्तों ये जो एग्रीमेंट की बात हो रही है वो भी इन्होंने साइन कर दिया है जेपी एसोसिएट ने एंड जेपी पावर ने। मतलब ये ऑफिशियली खबर फिलहाल तो हम लोग को देखने को मिल रही है। अभी आप जैसे ये न्यूज़ पढ़ते होंगे, खबर पढ़ते होंगे तो, अ, कुछ लोग ये बोलते होंगे चलो ठीक है जेपी एसोसिएट सीमेंट का बिजनेस ठीक है, जेपी पावर का सीमेंट का बिजनेस कब से होने लगा? तो दोस्तों आप यहाँ पे पढ़ सकते हो जेपी पावर में भी आप लोगों को अलग-अलग चीज़ें देखने को मिल जाएगी। जैसे कि आप चेक कर सकते हैं, देखिए JP Power Ventures Limited is also engage in the business of a thermal and hydro power generation, coal mining and cement grinding. तो ये सीमेंट वाला जो बिजनेस है उसको यहाँ पे खरीदते हुए देखने को मिल रहे हैं। एंड जेपी एसोसिएट में भी बहुत सारे बिजनेस है जैसे कि engineering and construction, manufacturing of Cement, real estate development, hotel, hospitality, sport, power, right. तो यहाँ पे फिलहाल तो सीमेंट बिजनेस की बात हो रही है, तो ये भी मैंने क्लियर करके दे दिया। अगर आपको इससे रिलेटेड और डिटेल में जानना है तो मैं लिंक ऊपर आई बटन दे देता हूँ। जब adani की न्यूज़ सामने आई थी तभी मैंने इससे रिलेटेड थोड़ा डिटेल क्लियर किया था, आप चाहो तो उस वीडियो को भी रेफर कर सकते हो। तो समझ में क्या आया यहाँ पे कि डालमिया भारत ने यहाँ पे बाजी मार दी है, adani फिलहाल अभी इन कंपनीज को खरीद नहीं रहे। अभी आ जाते हैं मेन और मुद्दे की बात, क्या JP power and JP associate को खरीदना चाहिए? तो दोस्तों ये गलती नहीं करनी, ऑलरेडी अपर सर्किट लग चुका है, कभी तो जाके अपर सर्किट खत्म हो जाएगा एंड आप फंस जाओगे। प्लस इनको जो पैसा मिलने वाला है ये भी बताया जा रहा है कि ये जो पैसा रहेगा कितना, 5600 करोड़ के आसपास, ये पैसा वो अपने कर्ज को उतारने के लिए इसका इस्तेमाल करने वाले हैं, ना कि किसी बिजनेस में मतलब एक्सपांशन के लिए। ऑलरेडी कंपनी का हालत इतना ख़राब है कि आप चेक कर सकते हो पाँच साल का डेटा कि कंपनी या फिर मैक्सिमम चार्ट पैटर्न, तो कंपनी का बिजनेस डिस्ट्रॉय है, तो यहाँ पे जाना नहीं है। फिर भी बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर इसको खरीदने की कोशिश करेंगे, बट अगर आप smkc इस चैनल को सुनते हो तो आपने ये गलती बिल्कुल भी करनी नहीं है। तो न्यूज़ नंबर वन खत्म हो चुके हैं चार में से, आ जाते हैं सेकंड इंपॉर्टेंट न्यूज़ की ओर। सो वो न्यूज़ है दोस्तों tax evasion के चलते। tax evasion मतलब टैक्स की चोरी करना। सो आपको पता है ये कानूनी मतलब बात नहीं है, इलीगल बात है। एंड अगर टैक्सेशन की बात करें तो डायरेक्ट इनडायरेक्ट दो टैक्सेस होते हैं, तो यहाँ पे हम बात करने वाले इनडायरेक्ट टैक्स की, मतलब GST के बारे में। तो GST से रिलेटेड एक तगड़ा डेटा सामने यहाँ पे आते हुए देखने को मिल रहा है। ये डेटा सुनने के बाद मतलब हर कोई डर जाएगा। GST इवेशन मतलब tax evasion हुआ है, चोरी हुई है, कितनी, तेईस हजार करोड़ की। किसने की है? gaming कंपनीज ने यहाँ पे ये चोरी की है। क्या ये मतलब प्रूफ हो चुका है? नहीं दोस्तों, ये प्रूव नहीं हो चुका है, ये प्रोब है, आरोप लगाया जा चुका है। एंड आपको पता है जैसे ही आरोप यहाँ पे लग जाएगा क्या हो जाएगा, इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट यहाँ पे हो चुकी है। सो नो डाउट दोस्तों कोई छोटा मोटा अमाउंट नहीं है, तेईस हज़ार करोड़। एंड ये कब का अमाउंट है? अप्रैल उन्नीस से लेके बाईस तक। तो यहाँ पे अलग अलग आपको पता है कि रास्ते निकालने की कोशिश किए जाते हैं एंड इसी के चलते ये बताया जा रहा है कि जो रास्ता उन्होंने अपनाया वो गलत है एंड ये एक्चुअल में टैक्स चोरी के अंदर हम लोग को देखने को फिलहाल तो हम लोग को सारी चीज़ें देखने को यहाँ पे मिल रही है। जैसे मैंने आपको कहा कि इन्वेस्टिगेशन यहाँ पे चालू एंड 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 प्रॉब्लम क्या हो रहा है कि gaming companies and investigation mode पे है, तो किसी भी कंपनी का नाम हम लोग डायरेक्टली ले नहीं सकते, क्योंकि कोई अगर मानो ए बी सी डी ऐसे कंपनीज है एंड इन दोनों कंपनीज ने ही चोरी की है, तो हम लोग ऐसा नहीं बोल सकते ना कि ए बी ने भी किया है करके। तो इसीलिए gaming कंपनीज सभी कंपनीज के ऊपर अभी शक की निगाहों से देखा जा रहा है, बट अभी तक आरोप सिद्ध किसी के ऊपर यहाँ पे नहीं हुआ है। इसमें डोमेस्टिक कंपनीज भी है एंड इंटरनेशनल कंपनीज भी है। तो ये इसके चलते आपको पता ही है कि ऑन मोबाइल ग्लोबल इसके ऊपर आज हम लोग को प्रेशर देखने को मिला। अभी तक आरोप किसके ऊपर भी साबित नहीं हुआ है, अभी इन्वेस्टिगेशन चालू है। जेंसार टेक की बात करें प्रेशर स्टार्ट, डेल्टा कॉप की बात करें इसमें भी प्रेशर, देन नज़ारा टेक की बात करें इनमें भी प्रेशर। अभी इन चार में से कोई भी नहीं हो सकती, या फिर चारों के चारों हो सकते, या फिर चार में से कोई एक, या फिर दो, या फिर तीन, राइट। तो बताने का मकसद क्या है, इतना बड़ा tax evasion देखने को मिल रहा है सरकार की ओर से, ये बात फिलहाल तो मिनिस्टर जी ने सामने रखी है एंड इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हो चुका है। तो आप चाहो तो इन स्टॉक्स के ऊपर फोकस रख सकते हो, गिरावट का खतरा अभी इनके ऊपर मंडराते हुए देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों निर्मला सीतारामन जी, आप सभी लोगों को पता है हमारे finance मिनिस्टर जी, एंड जैसे कि आपको पता है कि संसद से रिलेटेड सत्र फिलहाल तो हम लोग को स्टार्ट होते हुए देखने को मिल चुका है। एंड दोस्तों एक बहुत ही बड़ी खबर फिलहाल तो हम लोग को देखने को मिल रही है। कौन सी बड़ी खबर? SBI return off 1.65 lakh crore loan in last four fiscal year, ये डेटा यहाँ पे सामने रखा है। ये डेटा किसने रखा है? खुद निर्मला सीतारमन जी ने सामने रखा है पिछले चार साल का। देखिए सबसे पहले तो आपने डरने की ज़रूरत नहीं है, लोगों को ये लगेगा कि सर 1.65 लाख करोड़ इतना लोन डूब गया, मतलब पैसा डूब गया तो कल SBI क्रैश होगा। देखिए ऐसी बात नहीं होती है। बैंक का मैकेनिज्म मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका हूँ। ये जो पिछले चार साल की बात कर रहे हैं ना, ये ऑलरेडी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में रिकॉर्ड हो चुका होता है। मतलब यहाँ पे डायरेक्टली इंपैक्ट इसके ऊपर SBI के बुक के ऊपर यहाँ पे कोई नहीं आएगा, सारी चीज़ें एनपीए प्रोविजनिंग ऑलरेडी हो चुका है। बट येस, ये ऑफिशियल स्टेटमेंट सामने रखना कि इतना बड़ा अमाउंट 1.65 लाख करोड़ रुपए, मतलब राइट ऑफ, देखिए राइट ऑफ को मतलब बोलते हैं ना, ये ऐसा आप बोल नहीं सकते कि डूब गया करके, बट आप मान के चलो कि 99.9999% पैसा नहीं आएगा करके, राइट। अभी 0.001% आप बोल सकते हैं कि कभी आया तो, तो इसके चलते वो आर्ग्यूमेंट होता है। बट रिटर्न ऑफ मतलब आप बोल सकते हो 99.99% पैसा डूबना ही होता है। तो ये डेटा फिलहाल तो निर्मला सीतारमन जी सामने रखा है। एंड और भी कुछ बैंक के नाम सामने आ रहे हैं, तो वो डेटा भी मैं आपके सामने रखना चाहूँगा, तो आप देख सकते हो। पूरा अभी हम लोग डेटा पढ़ेंगे। SBI से रिलेटेड ऑलरेडी मैं बोल चुका one point six five lakh crore करके। देन उसके बाद आप देख सकते हो पंजाब नेशनल बैंक भी, पंजाब नेशनल बैंक ने कितना near by near by sixty thousand crore इतना लोन राइट ऑफ कर दिया है। देन अगर हम लोग बात करें और भी बैंक्स के नाम है, बट नीचे देखिए क्या लिखा है, union finance minister Nirmala Sitharaman ji inform the parliament on twelfth of December. आज के दिन की बात हो रही है। जैसे ही ये संसद मानसून सत्र विंटर सेशन ये स्टार्ट होते हैं ना, तो ये सारी चीज़ें हम लोग को पढ़ने को सुनने को मिल जाती है। सर यहाँ पे pnb में साठ हज़ार करोड़ डूब गए, क्या pnb क्रैश होगा? नहीं, ये ऑलरेडी बुक, बुक में रिकॉर्ड करके रख देते हैं, राइट। धीमे धीमे करके प्रोविजनिंग पास ऑन यहाँ पे हो जाता है। बट बताने का मकसद क्या है कि कितना बड़ा अमाउंट आप लोगों लोगों को डूबते हुए देखने को मिल रहा है। बड़े-बड़े उद्योगपति यहाँ पे लोन ले लेते हैं एंड वो वापस नहीं करते। ये इतना बड़ा अमाउंट किसी रिटेलर को नहीं मिलता है। बड़े-बड़े उद्योगपति यहाँ पे आपने देखा ही होगा, विजय माल्या, उन्होंने भी क्या किया था, SBI से ही तो 9000 करोड़ लिए थे। pnb की बात करें, नीरव मोदी, उन्होंने लगभग 12,000 करोड़ का लोन लिया था एंड भाग गए, आप सब लोगों को पता है। तो ये जो बर्डन आता है सरकारी बैंक्स के ऊपर, ये किसी रिटेल छोटे इन्वेस्टर के नहीं आता है। रिटेल इन्वेस्टर कितना लोन लेता है? 1 लाख, 2 लाख, 5 लाख, 10 लाख, चलो 1 करोड़ मान लेते हैं, किसी ने लिया ही होगा तो। एंड अगर 1 करोड़ डूबा तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं, बट इतने बड़े-बड़े अमाउंट हम लोग को देखने को मिल जाते हैं। सो, आप चेक कर सकते हैं, इसमें अलग-अलग डेटा सामने रखा है कि फिस्कल ईयर इसमें कितना डूबा, देन नेक्स्ट फिस्कल में कितना डूबा, ये सारा डेटा फिलहाल तो बताया है। एंड दोस्तों ये पैराग्राफ पढ़ना भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे मैंने आप लोगों को बताया फॉर्मेलिटी है, bank typically write off loan where there is a no scope of recovery. तो ये भी पॉइंट आपको जैसे मैंने पहले एक्सप्लेन कर दिया था कि राइट एंड ऑफ का एग्जैक्टली अर्थ यहाँ पे क्या होता है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें, नो डाउट इसके चलते बैंक्स के प्रॉफिटेबिलिटी के ऊपर आगे इंपैक्ट नहीं होगा, ऑलरेडी यहाँ पे इंपैक्ट हो भी चुका है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा और नीचे में स्क्रॉल डाउन अगर कर लेता हूँ तो आपको ये ऐसे बहुत सारे और मिल जाएंगे, जैसे कि pnb के नीचे कोई बैंक नहीं है क्या, है ना, idbi bank है।
थर्टी थ्री थाउज़ेंड करोड़ इतना पैसा इनका राइट ऑफ मतलब डूब चुका है, लोन दे दिया वापस ही नहीं आया। देन अगर हम लोग बात करें, चलिए कुछ प्राइवेट बैंक्स के भी दर्शन कर लेते हैं। तो प्राइवेट बैंक में कौन है? आईसीआईसीआई बैंक, कितना? Forty two thousand crore. Then HDFC bank की अगर हम लोग बात करें थर्टी वन थाउजेंड करोड़, तो इनका भी पैसा हम लोग को डूबते हुए जरूर देखने को यहाँ पे मिल रहा है। बट फ़र्क क्या है यहाँ पे, आप सभी लोगों को पता है कि इनकी जो टोटल लोन बुक अगर आप देखोगे उसके हिसाब से जो परसेंटेज रहता है वो बहुत ही कम रहता है। एंड बाकी सरकारी बैंक्स की अगर हम लोग बात करें, उनका जो टोटल लोन बुक का परसेंटेज रहता है, जितना लोन डूबा है वो बहुत ज़्यादा रहता है, सिर्फ SBI छोड़कर, क्योंकि SBI बहुत ही बड़ी है इसलिए ज़्यादा फर्क यहाँ पे नहीं पड़ता है। सो दोस्तों ये डेटा देखने के बाद आपको कैसा फील हो रहा है आप जस्ट कमेंट सेक्शन में बता देना। मुझे तो लिटरली अच्छा नहीं लगता क्योंकि इतने बड़े-बड़े लोग लोन लेते हैं और मतलब फार्मर्स की हालत हम लोग देख सकते हैं कि कैसे यहाँ पे होती है। एंड ये बड़े-बड़े बिजनेसमैन, ईजिली गुड गवर्नेंस होता ही नहीं है पब्लिक सेक्टर बैंक्स की अगर हम लोग बात करें, एंड इसीलिए यहाँ पे उनकी हालत फिलहाल आप देख सकते हो कि किसी को ट्रस्ट ही नहीं है। मैं Stock Market के हिसाब से बात कर रहा हूँ, राइट। एंड मैंने क्लैरिटी भी दे दी है यहाँ पे, इसके चलते कोई SBI, कोई pnb, कोई आईडीबीआई, कोई आईसीआईसीआई, एचडीएफसी कोई गिरने वाला नहीं है। ये ऑलरेडी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में रिकॉर्ड हो चुका है। सिर्फ यहाँ पे इससे रिलेटेड नोटिंग आज पार्लियामेंट में यहाँ पे बताई जा चुकी है। आखिरी न्यूज़ की बात करेंगे दोस्तों, Tata MOTORS. आप सभी लोगों को पता है कि टाटा मोटर की एक सब्सिडरी है जिसमें टाटा मोटर की शायद से 72% की होल्डिंग है। कौन सी? Tata technologies. So Tata technology का आईपीओ आने वाला है। एंड टाटा मोटर के जो बोर्ड है उन्होंने यहाँ पे जो अप्रूवल है वो फिलहाल तो डाइवेस्टमेंट से फिर से रिलेटेड यहाँ पे दे दिया है। तो डेफिनेटली टीसीएस के बाद 18 साल के बाद एक आईपीओ अभी हम लोग को टाटा ग्रुप में आते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। तो इसके चलते बहुत ही ज़्यादा एक्साइटमेंट बाजार में देखने को यहाँ पे मिल रही है। अगर आपको इस आईपीओ से रिलेटेड डिटेल इन्फॉर्मेशन पढ़नी है, मैं इसका लिंक ऊपर आई बटन पे देता हूँ। मैंने इसके ऊपर 15 मिनट का अलग से सेपरेट वीडियो बनाया है, आप जरूर उसको पढ़ लेना, तो आपको ए टू जेड सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। सो, आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। डीमैट अभी तक ओपन नहीं किया है अकाउंट तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में बता देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स आप लोग को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे।